नीतीश कुमार तैयार हैं। जातिगत सर्वे के साथ साथ सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण ने उनके हाथ में वो राजनीतिक हथियार दे दिया है, जिसकी उन्हें अरसे से तलाश थी। वो बिहार विधानसभा के अगले सत्र में इस सर्वे पर बहस करा सकते हैं और इसके आधार पर आरक्षण की मौजूदा व्यवस्था को विसंगति से भरा बता सकते हैं, क्योंकि सर्वे पर नजर डालें तो पंद्रह दशमलव बावन प्रतिशत अग्री जातियों को आर्थिक आधार पर 10 प्रतिशत आरक्षण मिल रहा है। उन्नीस दशमलव पैंसठ प्रतिशत अनुसूचित जाति के लोगों के लिए 16 प्रतिशत आरक्षण है। अति पिछड़ी जातियों की आबादी 36 प्रतिशत है, मगर उन्हें बस 18 प्रतिशत आरक्षण मिल रहा है और 27 प्रतिशत पिछड़ा वर्ग को 12 प्रतिशत आरक्षण दिया है। कई दलों ने जातिगत सर्वे के आधार पर आरक्षण का दायरा बढ़ाने की मांग कर डाली है।
स्पष्ट हो गया कि बिहार में तिरसठ परसेंट ओबीसी है और आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से ईडब्ल्यूएस को 10 परसेंट आरक्षण मिला है, तेरह चौदह परसेंट की आबादी को, तो उसी अनुपात में ईडब्ल्यूएस का आरक्षण को देखते हुए बिहार में ओबीसी को आरक्षण को बढ़ाया जाए। और इसके लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से भी आग्रह करता हूं, केंद्र सरकार से भी आग्रह करता हूं कि आरक्षण बढ़ाया जाए और कम से कम 45 परसेंट इसका आरक्षण होना चाहिए।
हालांकि राज्य सरकार सावधान है, उसका कहना है कि पहले सदन में पूरी रिपोर्ट आ जाए, फिर आरक्षण के दायरे पर बात हो।
आने वाले समय में माननीय नेता कुछ न कुछ महत्वपूर्ण काम करेंगे, ऐसा हम लोगों को विश्वास है और ऐसा हम लोगों को आभास लगता है कि जातीय गणना सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए नहीं, जानकारी लेकर के उसके ऊपर आगे काम करने के लिए कुछ न कुछ नेता ने प्रयास किया है और इस पर जरूर कहीं ना कहीं कुछ काम होगा।
बिहार में पिछड़ों का आरक्षण, खासकर अति पिछड़ी जाति के समूहों का आरक्षण कितना बढ़ाया जाएगा, ये फिलहाल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अलावा और कोई नहीं जानता। लेकिन उनके कट्टर आलोचक भी मानते हैं कि अगर 15 प्रतिशत आबादी को 10 प्रतिशत आरक्षण का लाभ मिल रहा है, वैसे में तिरसठ प्रतिशत के आबादी के समूह को मात्र 30 प्रतिशत के आरक्षण के दायरे में सीमित रखना कहीं से न्याय संगत नहीं। कैमरामैन हबीब अली के साथ Manish Kumar, NDTV India के लिए।